देश के गरीब को, मध्यम वर्ग को स्वास्थ्य सुविधाएँ देने के लिए आप दर्जनों अस्पताल चला रहे हैं। यूनिवर्सल हेल्थ केयर के प्रति आपकी ये सोच देश को, समाज को शक्ति देती रही है और भविष्य में भी और मजबूत करेगी। आप सभी ये भी जानते हैं कि देश में स्वास्थ्य को पहली बार सरकार ने इतनी प्राथमिकता दी है। Affordable health care, preventive health care को बढ़ावा दिया जा रहा है। क्वालिटी अस्पतालों, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स का जाल बिछाया जा रहा है। जन औषधि केंद्रों पर सस्ती दवाएँ उपलब्ध की जा रही हैं। मुफ्त डायलिसिस की सुविधाएँ दी गई हैं। हार्ट और नी सर्जरी के लिए इस्तेमाल होने वाले सामान की कीमतों में भारी कमी की गई है। अब ayushman bharat देश के करीब करीब 50 करोड़ गरीब भाई बहनों के लिए संजीवनी बनकर के आई है। ये छोटा कार्यक्रम नहीं है। अमेरिका, कनाडा, मैक्सिमम मैक्सिको की जितनी संख्या है उससे ज्यादा लोगों के लिए ayushman bharat का कार्यक्रम हम हिंदुस्तान में लागू करने जा रहे हैं। पूरे यूरोप की जितनी जनसंख्या है, करीब करीब उतने लोगों को हिंदुस्तान के अंदर हेल्थ के लिए ayushman bharat की योजना लागू। कितना बड़ा काम, कितने लोगों की भलाई के लिए काम, इसकी आप कल्पना कर सकते हैं। एक साल में 5 लाख रुपए तक का हर परिवार को मुफ्त इलाज, ये छोटा निर्णय नहीं है। 50 करोड़ लोगों का हर परिवार का 5 लाख रुपए का सालाना तक का पूरा खर्चा, उसके इलाज का पूरा जिम्मा सुनिश्चित करने वाली ये ayushman yojana का इन दिनों अभी ट्रायल ऑलरेडी चल रहा है। और 25 सितंबर, जबकि पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की जन्म जयंती है, उसे देश भर में लागू किया जाएगा।